Subhash Ghai एक शानदार film मेकर तो हैं ही, इसके अलावा म्यूजिक पर भी उनकी बहुत अच्छी पकड़ है। यही कारण है कि उनकी जितनी भी फिल्में हिट हुई उसका म्यूजिक भी हिट था और जो फिल्में हिट नहीं भी हुई वो म्यूजिक की वजह से भी चर्चा में रही। फिर चाहे त्रिमूर्ति हो, सौदागर हो, खलनायक हो, परदेस हो या ताल movie हो, इन फिल्मों के गाने बहुत पसंद किए गए थे। यानी कि कह सकते हैं कि Subhash Ghai की फिल्में ही नहीं बल्कि उनकी फिल्मों का म्यूजिक भी बहुत अच्छा होता है। लेकिन म्यूजिक के मामले में Subhash Ghai ने एक बार एक इतनी बड़ी गलती कर दी कि इस वजह से Salman Khan का बड़ा नुकसान हुआ और वो एक हिट film से चूक गए। ये बात तब की थी जब Salman Khan ने Subhash Ghai के साथ अपने रिश्ते अच्छे कर लिए थे और दोनों ने साथ में काम करने का मन बनाया था। 2008 में Salman Khan ने Subhash Ghai के डायरेक्शन की film युवराज में काम किया था। क्योंकि Subhash Ghai अपनी फिल्मों के म्यूजिक की सिटिंग में खुद बैठते हैं और बेहतरीन म्यूजिक बनाने में बिलीव करते हैं, यही कारण है कि उन्होंने film इंडस्ट्री के सबसे बड़े म्यूजिक कंपोजर ए आर रहमान को इस film का म्यूजिक बनाने के लिए कहा। ए आर रहमान ने film की थीम के हिसाब से म्यूजिक तैयार किया और Subhash Ghai को म्यूजिक सुनाया। Subhash Ghai ने कुछ गाने सिलेक्ट किए लेकिन एक गाना उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। Subhash Ghai का रिजेक्टेड ये गाना ए आर रहमान ने अपनी दूसरी film के प्रोड्यूसर्स को सुनाया। उन प्रोड्यूसर्स को ये गाना पसंद आया और उन्होंने अपनी इस film में इस गाने को रख लिया। ये film थी स्लम डॉग मिलियनेयर और ये गाना था जय हो। इस गाने को अगले साल अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था। बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का ये अवार्ड इसे दिया गया था। सिर्फ इंडिया में ही नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड में इस गाने को पसंद किया गया था और इस तरह से जिस गाने को Subhash Ghai ने अपनी युवराज के लिए रिजेक्ट किया वो गाना इतना बड़ा बन गया। हालांकि बाद में Subhash Ghai को रिग्रेट तो ज़रूर हुआ क्योंकि अगर इस गाने को वो अपनी film युवराज में रखते तो डेफिनेटली film की चर्चा बहुत ज़्यादा होती, क्योंकि बॉलीवुड फिल्मों के मामले में ही ऐसा होता है कि अगर film अच्छी नहीं है और उसके गाने चल जाए तो भी लोग film देखने जाते हैं। लेकिन Subhash Ghai से ये भारी चूक हुई, अच्छे film मेकर होते हुए भी एक अच्छा गाना उनसे रिजेक्ट हो गया। हालांकि इस मामले में Subhash Ghai ने कई इंटरव्यूज़ में अपनी सफाई दी। उन्होंने कहा कि जय हो गाना मैंने सुना था लेकिन मैंने रिजेक्ट इसलिए कर दिया था क्योंकि मुझे लगा कि film के थीम के साथ ये गाना जमेगा नहीं। यही कारण है कि मैंने ए आर रहमान को इस गाने के लिए मना कर दिया। बाद में ए आर रहमान ने मुझसे वो गाना मांगा और कहा कि मैं अपनी दूसरी film के लिए यूज़ करना चाहता हूँ। तब मैंने ए आर रहमान को वो गाना दे दिया क्योंकि ए आर रहमान ने ही वो गाना कंपोज किया था। ए आर रहमान ने वो गाना Subhash Ghai से लेकर स्लम डॉग मिलियनेयर वालों को दिया और वो गाना हिट हो गया। अब इस जय हो शब्द से सलमान को इतना प्यार हो गया कि उनकी film का ये गाना तो नहीं बन पाया, लेकिन उन्होंने इस गाने के बोल पर ही अपनी एक film बना दी, जय हो।